नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं हूं पंकज सिंह गौर। आपको बता दें कि पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई eye india पर इस वक्त बड़ी खबर आ रही है। भारतीय जनता पार्टी ने जिला पंचायत सदस्यों के समर्थन की सूची जारी कर दी है। eye india के पास वो समर्थन की सूची आ चुकी है और जो सीतापुर में 79 यानी उन्यासी पद हैं जिला पंचायत सदस्य के, उन पर सूची उनके समर्थन की जारी कर दी गई है। कुछ ही देर पहले हमने भाजपा के जिला अध्यक्ष अचिन मल्होत्रा से इसकी पुष्टि की तो उन्होंने बताया कि सूची जारी हो गई है। आपको बता दें कि पंचायत चुनाव में जो पार्टीवार समर्थन की सूची है उसमें भारतीय जनता पार्टी अन्य दलों से आगे निकल गई है। समाजवादी पार्टी की ओर से अभी सूची नहीं जारी हुई है। इसको लेकर हमने समाजवादी पार्टी के जो जिला अध्यक्ष हैं छतपाल सिंह यादव, उनसे भी बात की तो उन्होंने कहा अभी एक से दो दिन लग सकता है। बहुजन समाज पार्टी की ओर से भी अभी सूची नहीं आई है और कांग्रेस में भी यही हाल है। हालांकि कांग्रेस से दावेदारों की संख्या ना के बराबर है। तो हम जल्दी से आपको बताने जा रहे हैं कि जो सीतापुर में जिला पंचायत के उन्यासी पद हैं उनमें जो सूची जारी की गई है वो किस वार्ड से किसके समर्थन की भाजपा ने सूची जारी की है। तो सबसे पहले हम चलेंगे वार्ड नंबर एक बेहता बेहटा प्रथम। यहाँ पर रामजीवन जायसवाल को भारतीय जनता पार्टी ने अपना उम्मीदवार बनाया है और रामजीवन जायसवाल भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारी भी हैं। इसी तरह बेहटा द्वितीय में प्रेम कुमारी भार्गव, बेहटा तृतीय वार्ड नंबर संतोष कुमार मौर्य और वार्ड नंबर पाँच चार बेहटा चतुर्थ यहाँ से किरण कनौजिया। बेहटा एवं सकरन जो है वार्ड नंबर पाँच पड़ता है, यहाँ से बिमला राज और वार्ड छः सकरन प्रथम से रोहित कुमार वर्मा, वार्ड नंबर सात सकरन द्वितीय से मुल्हे राम और वार्ड नंबर आठ सकरन तृतीय से जो है यहाँ पर गीता देवी भारती और वार्ड नंबर नौ सकरन एवं लहरपुर से बाबू निषाद, वार्ड नंबर दस लहरपुर प्रथम से शिवशंकर वर्मा, वार्ड नंबर 11 लहरपुर द्वितीय निर्मला वर्मा, वार्ड नंबर 12 लहरपुर एवं हरगांव मेनका वर्मा और वार्ड नंबर 13 हरगांव प्रथम से संदीप कुमार, वार्ड नंबर 14 हरगांव द्वितीय से अवनीश सिंह जो कि जिला पंचायत सदस्य भी रह चुके हैं, वार्ड नंबर 15 हरगांव तृतीय से महेश्वरी भार्गव और वार्ड नंबर 16 हरगांव चतुर्थ से कमला देवी, वार्ड नंबर 17 हरगांव एवं परसेंडी से सुनील कुमार, वार्ड नंबर 18 परसेंडी प्रथम श्री प्रकाश, वार्ड नंबर 19 परसेंडी द्वितीय दयावती, वार्ड नंबर 20 ये परसेंडी तृतीय है, यहाँ से गंगाराम राजवंशी और वार्ड नंबर 21 ये परसेंडी और खैराबाद में पड़ता है, यहाँ से किरण वर्मा, वार्ड नंबर 22 खैराबाद प्रथम राजाराम भार्गव, वार्ड नंबर 23 खैराबाद द्वितीय छबीले, वार्ड नंबर 24 खैराबाद तृतीय अनूप कुमार त्रिपाठी, वार्ड नंबर 25 खैराबाद एवं एलिया ये कौशल त्रिपाठी, वार्ड नंबर 25 वार्ड नंबर 25 खैराबाद एवं एलिया से कौशल त्रिपाठी और वार्ड नंबर 26 एलिया प्रथम से गुड्डू देवी, वार्ड नंबर 27 एलिया द्वितीय ज्ञानवती श्रीवास्तव, वार्ड नंबर 28 एलिया तृतीय से अशोक कुमार राठौर, वार्ड नंबर उनतीस एलिया एवं महोली से रोली सिंह, वार्ड नंबर 30 महोली प्रथम श्रीमती शिव कुमारी, वार्ड नंबर 31 महोली द्वितीय अमित मिश्रा, वार्ड नंबर 32 महोली एवं पिसावा से ओमकार वर्मा, वार्ड नंबर 33 पिसावा प्रथम से अवधेश मौर्य, वार्ड नंबर 34 पिसावा द्वितीय शिवकली अर्कवंशी, वार्ड नंबर 35 पिसावा तृतीय से सुमन देवी, वार्ड नंबर 36 पिसावा एवं महोली से मौजीराम, वार्ड नंबर 37 पिसावा एवं मिश्रिक से पवन सिंह, वार्ड नंबर 38 मिश्रिक प्रथम से मीना राजवंशी, वार्ड नंबर उनतालीस मिश्रिक द्वितीय से देवेंद्र नंदवंशी, वार्ड नंबर 40 मिश्रिक तृतीय से भास्कर मिश्रा, वार्ड नंबर 41 मिश्रिक एवं गोंदला मऊ से अनुराधा अवस्थी, वार्ड नंबर 42 गोंदला मऊ प्रथम शशि लता पांडे, वार्ड नंबर 43 गोंदला मऊ तृतीय से द्वितीय से संध्या सिंह और वार्ड नंबर चौवालीस गोंदलामऊ तृतीय अर्जुन कश्यप, वार्ड नंबर 45 मछेटा प्रथम सुमन देवी भार्गव, वार्ड नंबर 46 मछेटा द्वितीय निर्मला देवी राजवंशी और वार्ड नंबर सैंतालीस मछेटा तृतीय आरती राजवंशी, वार्ड नंबर 48 मछेटा एवं गोंदलामऊ अनुज कुमार, वार्ड नंबर उनचास कसमंडा प्रथम से अशोक कुमार मिश्रा, वार्ड नंबर 50 कसमंडा द्वितीय दीपक शुक्ला, वार्ड नंबर इक्यावन कसमंडा तृतीय राजेश कुमार चौधरी, वार्ड नंबर बावन कसमंडा चतुर्थ प्रेमदीप जायसवाल, वार्ड नंबर तिरपन कसमंडा एवं सिधौली तेजपाल यादव और वार्ड नंबर चौवन सिधौली प्रथम शिव प्यारी तिवारी, वार्ड नंबर पचपन सिधौली द्वितीय कमलेश रावत, वार्ड नंबर छप्पन सिधौली तृतीय राजकुमारी यादव, वार्ड नंबर सत्तावन सिधौली एवं पहला अंकुश राज विश्वकर्मा, वार्ड नंबर अट्ठावन पहला प्रथम श्रद्धा सागर, वार्ड नंबर उनसठ पहला द्वितीय सुमन देवी, वार्ड नंबर साठ पहला तृतीय किरण देवी, वार्ड नंबर इकसठ बिस्वा प्रथम राम नरेश वर्मा, वार्ड नंबर बासठ बिस्वा द्वितीय कंचन प्रभा पांडे, वार्ड नंबर तिरसठ बिस्वा तृतीय सुनीता यादव, वार्ड नंबर चौंसठ बिस्वा चतुर्थ राधा रानी। आपको हम जानकारी दे रहे हैं जो जिला पंचायत सदस्य के 79 पद हैं सीतापुर में, उनमें ये भारतीय जनता पार्टी ने अपने समर्थन की सूची जारी कर दी है। तो हमने आपको वार्ड नंबर चौंसठ तक की जानी जानकारी दी जो बिस्वा चतुर्थ में पड़ता है। यहाँ से राधा रानी को भारतीय जनता पार्टी ने प्रत्याशी घोषित किया है। इसी तरह वार्ड नंबर पैंसठ बिस्वा एवं महमूदाबाद चंद्रकांति वर्मा, वार्ड नंबर छाछठ बिस्वा पंचम सुमन वर्मा महमूदाबाद प्रथम जो वार्ड सड़सठ में आता है उमा शंकर कोरी, वार्ड नंबर अड़सठ महमूदाबाद द्वितीय शीला देवी, वार्ड नंबर उनहत्तर महमूदाबाद एवं रामपुर मथुरा को मिलाकर बना है। यहाँ से अक्षय कुमार, वार्ड नंबर सत्तर रामपुर मथुरा प्रथम भूपेंद्र मौर्य, वार्ड नंबर इकहत्तर रामपुर मथुरा द्वितीय नीरा देवी पत्नी संजय गुप्ता और वार्ड नंबर बहत्तर रामपुर मथुरा तृतीय मंजू वर्मा, वार्ड नंबर तिहत्तर रामपुर मथुरा चतुर्थ यहाँ से पुष्पा देवी, वार्ड नंबर चौहत्तर रेउसा प्रथम शिव कुमार गुप्ता, वार्ड नंबर पचहत्तर रेउसा द्वितीय रिंकी मिश्रा, वार्ड नंबर छिहत्तर रेउसा तृतीय बसंत कुमार लोधी और वार्ड नंबर सतहत्तर रेउसा चतुर्थ दिनेश कुमार पांडे, वार्ड नंबर अठहत्तर रेउसा पंचम रामपाल मौर्य, वार्ड नंबर उन्यासी रेउसा षष्ठम राजकुमारी द्विवेदी। तो आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी ने जिला पंचायत सदस्यों पे अपनी समर्थन सूची जारी कर दी है। यह सूची भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह की ओर से हस्ताक्षर युक्त सूची जारी हुई है। और सबसे चौंकाने वाली बात यह आई है कि जो रामकृष्ण भार्गव के पुत्र हैं अजय भार्गव, जो जिला पंचायत के अध्यक्ष भी रह चुके हैं, जिन्होंने जब से ये सीतापुर जिला पंचायत अध्यक्ष का पद एससी महिला के लिए आरक्षित हुआ था, सबसे प्रबल दावेदारी उनकी मानी जा रही थी। यही कारण है कि उन्होंने महामंत्री पद से इस्तीफा भी दे दिया था। भाजपा ने ये कहा था कि इस बार जो लोग पदाधिकारी हैं अगर पंचायत चुनाव लड़ते हैं तो वो अपना इस्तीफा दे दें। उन्होंने इस्तीफा भी दे दिया। इसके बाद भी क्योंकि विधायक पुत्र होने के चलते उन्हें टिकट उनकी पत्नी को नहीं दिया गया है, उनको समर्थन नहीं दिया गया है। इसी तरह जो रामहित भारती हैं, जो कैबिनेट मिनिस्टर रहे हैं और उनकी पत्नी जिला पंचायत की अध्यक्ष रही हैं, वह भी अपनी बहू के लिए टिकट चाह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी उन्हें लड़ाएगी। फिलहाल उन्हें भी टिकट नहीं मिला है। भाजपा सूत्रों का कहना है कि इस बार भारतीय जनता पार्टी जो विधायक पुत्र थे उनके परिवार के लोगों को इस बार टिकट नहीं दिया है। और आपको बता दें, अब अगर हम अध्यक्ष पद पर चर्चा करते हैं तो सबसे पहला नाम जो बहुत दिनों से चल रहा था, जो सभी दलों में सामने आते हैं लड़ने के लिए, शिव कुमार गुप्ता हैं। वो इस बार भी भारतीय जनता पार्टी में सफल साबित हुए हैं, खुद भी टिकट पा गए हैं और श्रद्धा सागर को भी टिकट मिल गया है। अब श्रद्धा सागर दावेदार हो सकती हैं भारतीय जनता पार्टी से अध्यक्ष पद पर। इसके अलावा अध्यक्ष पद में और दो नाम आ रहे हैं, क्योंकि बार-बार भारतीय जनता पार्टी ये कह रही है कि इस बार वो चौंकाने वाले प्रत्याशी सामने आएंगे, ऐसा प्रत्याशी लाएंगे जिनको कभी भी लोगों ने सुना नहीं होगा। ये बार-बार भारतीय जनता पार्टी की ओर से कहा जा रहा है। अब तो बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि जो ये सूची जारी हुई है, इन्हीं में से जिला पंचायत अध्यक्ष पद पर भी चयन होना है। तो इनमें दो नाम और सामने आ रहे हैं, एक वार्ड नंबर चार बेहटा चतुर्थ से किरण कनौजिया का और दूसरा लहर वार्ड नंबर बारह लहरपुर एवं हरगांव से मेनका वर्मा का।
ये तीन नाम ऐसे हैं, श्रद्धा सागर, मेनका वर्मा और किरण कनौजिया। इनमें से भाजपा किसी पर दांव चल सकती है, ऐसी चर्चाएं आम चल गई हैं। फिलहाल भाजपा ने जो सूची जारी की है वो चौंकाने वाली सूची है, क्योंकि विधायक पुत्रों या उनकी पुत्र वधुओं को टिकट नहीं दिया है, ये सबसे बड़ी बात है। इसके अलावा अगर हम बात करें भारतीय जनता पार्टी की ओर से तो 400 से ज़्यादा आवेदन आए हुए थे, यानी उन्यासी पदों पर 400 से ज़्यादा आवेदन थे। उसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी ने ये सूची जो जारी की है, जाहिर तौर पर बहुत सारे लोग असंतुष्ट भी होंगे, चूँकि सूची प्रदेश कार्यालय से जारी हुई है, लिहाजा अभी असंतुष्ट लोग सामने नहीं आए हैं, वो भी एक दो दिन में देखने को मिलेगा। लेकिन इतना ज़रूर है कि सूची जारी करने में भाजपा आगे निकल गई है। पंचायत चुनाव में अब 29 अप्रैल को मतदान होना है। इसमें देखना है कि जो भाजपा ने अपने प्रत्याशी बनाए हैं, जो अन्य दल बनाए हैं, जनता किसको चुनती है। फिलहाल इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.